नमस्कार, एक और वीडियो में आपका स्वागत है और आज मैं आपके लिए मुख्यमंत्री सारथी योजना के बारे में थोड़ा सा डिस्कस करने जा रहा हूं। इसके ऊपर ऑलरेडी मेरा एक वीडियो है, लेकिन आज इस योजना को लागू कर दिया गया है। इससे पहले मैंने बताया था कि संभावना है 22 जुलाई को लागू होगा, लेकिन आज आप देख सकते हैं ये प्रभात खबर का जो पहला पेज दिया हुआ है, लगभग लगभग सभी एडिशन से आप देख सकते हैं सब में जो पहला जो पेज दिया हुआ है उसमें इसी के बारे में लिखा हुआ है, मुख्यमंत्री सारथी योजना अंतर्गत बिरसा योजना, जिसके अंतर्गत में हर युवा और युवती को जो है वो कुछ प्रोत्साहन राशि मिलेगा। कितना प्रोत्साहन राशि मिलेगा, कैसे मिलेगा, किसको मिलेगा, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा भी शॉर्टकट में, और डिटेल से मेरा उस वीडियो में है उपलब्ध, जिसमें मैंने कस्टमर केयर से भी बात किया हुआ था। मेरा पिछला वीडियो भी आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर शॉर्ट में देख लेते हैं, इस योजना के अंतर्गत में जो है वो 18 से 35 वर्ष का युवक एवं युवती जो है वो योग्य है, अगर वो सामान्य वर्ग का है तो। S C S T O B C है तो 18 से 50 वर्ग वर्ष तक जो है वो योग्य है। आप देख सकते हैं ये है मुख्यमंत्री जी का ट्विटर हैंडल, और आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि राज्य के युवा अपने अंदर छुपी हुई प्रतिभा को निखार, स्वावलंबन का मार्ग, मुख्यमंत्री सारथी योजना अंतर्गत Birsa Yojana, block level institute for rural skill acquisition, ये जो है ये बिरसा योजना, बिरसा का फुल मतलब बिरसा योजना के अंतर्गत में जो है है और 2023-24 के अंतर्गत में सबसे पहले इसको 80 प्रखंडों में लागू किया जा रहा है। इसके अंतर्गत में क्या होगा मैं आपको बता दूं। इसके अंतर्गत में जो है ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, मुख्यमंत्री जी का ही हम ट्वीट पहले दिखा देते हैं। आप देखिए लिखा हुआ है कि युवकों को 1000 रुपया प्रति माह मिलेगा, यानी अगर आप युवक हैं 18 से 35 साल के जनरल कैटेगरी के या फिर 18 से 50 साल के ओबीसी एससी एसटी के, तो वैसी स्थिति में आपको 1000 रुपये प्रति माह मिलेगा। अगर आप युवती हैं, मतलब महिला हैं, दिव्यांग हैं या फिर ट्रांसजेंडर है, तो आपको 1500 रुपये पर, मतलब प्रति महीना मिलेगा एक वर्ष के लिए डीबीटी के माध्यम से। और जो गैर आवासीय प्रशिक्षण करेंगे उनके लिए जो है वो 1000 रुपया और अतिरिक्त दिया जाएगा। मतलब पहले आपको ट्रेनिंग लेना होगा तभी जाकर के आपको ये दिया जाएगा, और ट्रेनिंग जो है वो आपको निःशुल्क दिया जाएगा। अगर आपको ट्रेनिंग मतलब ट्रेनिंग जहां पर होगी वहां आपको रहने खाने की सुविधा उपलब्ध होगी। अगर वो सुविधा उपलब्ध नहीं होगी तो 1000 रुपया आपको इस बात के लिए दिया जाएगा कि आप आने जाने का जो खर्च होगा उसके लिए। अब मैं आपको इस योजना के बारे में थोड़ा सा और भी बता दूं। आप ये देखिए, बिरसा केंद्र प्रथम चरण में 80 प्रखंड में लागू हो रहा है। प्रखंड स्तर पर जो है वो सबको निःशुल्क ट्रेनिंग दिया जाएगा, स्किल डेवलपमेंट किया जाएगा सबका। युवक जो होंगे, जो लड़के होंगे 18 से 35 वर्ष के सामान्य वर्ग के और एससी एसटी ओबीसी के 18 से 50 वर्ष के, उनको जो है वो 1000 रुपया प्रति माह दिया जाएगा। और जो युवती होंगी उनको 1500 रुपया प्रति माह दिया जाएगा, या दिव्यांग या ट्रांसजेंडर ट्रांसजेंडर जो होगा उनको 1500 रुपया प्रति माह दिया जाएगा। और सबसे पहले आपको प्रशिक्षण लेना होगा। प्रशिक्षण लेने के 3 माह के अंदर अगर नियोजन नहीं होता है तब आपको ये दिया जाएगा। आप एक बार ध्यान से सुनिए, और एक बार एक बार पुनः मैं आपको बता दे रहा हूँ, सबसे पहले आपको क्या होगा, आपको स्किल डेवलपमेंट के लिए रजिस्ट्रेशन करना होगा। मतलब आपको प्रशिक्षण लेने के लिए, जैसे आपको हो सकता है मोबाइल बनाना, सोलर बनाना या अन्य इलेक्ट्रीशियन का काम, अन्य चीज़ों को सीखने के लिए सबसे पहले सरकार के द्वारा जो संचालित जो केंद्र होगा वहां पर जाकर के सबसे पहले आपको ट्रेनिंग लेना होगा। ट्रेनिंग लेने के तीन महीने के भीतर आपको रोजगार दिया जाएगा। अगर आपको रोजगार नहीं दे पाती है तो वैसी स्थिति में आपको ये पैसा मिलेगा एक हजार रुपया या फिर पंद्रह सौ रुपये प्रति महीना। और ये पैसा जो है वो एक वर्ष के लिए अधिकतम मिलेगा, उसके बाद जो है वो आपको रोजगार दे ही दिया जाएगा। इसके अलावे जो आपको ट्रेनिंग दिया जाएगा वो निःशुल्क होगा, उसे एक भी रुपया चार्ज नहीं लगेगा और रहने खाने की सुविधा भी आपको दी जाएगी बिल्कुल मुफ्त। और अगर कहीं पर कोई ऐसा सेंटर है जहां पर रहने खाने की सुविधा उपलब्ध नहीं है तो आपको आने जाने के लिए एक हजार रुपया दिया जाएगा। जब आप प्रशिक्षण लेंगे उसी समय एक हजार रुपया दिया जाएगा प्रति माह, जितने दिनों का प्रशिक्षण होगा, मान लो छह महीने का होगा तो छह महीने तक आपको एक हजार रुपये प्रति महीने के दर से दिया जाएगा। और अगर वहां पर रहने की सुविधा उपलब्ध है तो आपको ये राशि नहीं दिया जाएगा। तो राशि आपको ये बेरोजगारी भत्ता जिसको हम लोग बोल रहे हैं, बेरोजगारी भत्ता आपको तब दिया जाएगा जब आप ट्रेनिंग ले चुके होंगे। ट्रेनिंग लेने के बाद अगर आपको तीन महीने के भीतर रोजगार नहीं दिया जाता है तब आपको ये वाला पैसा दिया जाएगा, एक हजार रुपया और पंद्रह सौ रुपये प्रति महीना अधिकतम एक वर्ष के लिए। और अगर आप प्रशिक्षण नहीं लेते हैं और बेरोजगार हैं तो वैसी स्थिति में आपको ये पैसा नहीं दिया जाएगा। अधिक जानकारी के लिए हमारे पिछली वीडियो को आप देख सकते हैं और इसी प्रकार से अन्य जानकारियों के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए रहिए करके रखिए और बने रहिए हमारे चैनल के साथ। धन्यवाद।